नमस्कार, ये है Arjun शाल का पाउडर। Arjun शाल जिसके बारे में आपने बहुत कुछ सुना होगा कि Arjun शाल पीना चाहिए, हार्ट के लिए बहुत अच्छा टॉनिक होता है, ब्लड प्रेशर ठीक करता है और हार्ट रिलेटेड जो भी बीमारी है उसमें बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, ठीक। और आप में से बहुत सारे लोग इस अर्जुन के शाल के पाउडर की चाय बनाकर, काढ़ा बनाकर पीने के लिए यूज़ करते भी होंगे, ठीक। अब आयुर्वेद के बारे में आपको एक शब्द सुनने मिलता होगा कि आयुर्वेद ले लो, फ़ायदा नहीं तो नुकसान भी नहीं करेगा, ये शब्द आपने सुना ही होगा। और बहुत सारे लोग आयुर्वेद की दवा बिना किसी कारण के ज़बरदस्ती लेते रहते हैं और उनसे बहुत सारी तकलीफ भी होती है। उसमें से एक है Arjun शाल। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि Arjun शाल के क्या-क्या नुकसान होते हैं। तो चलिए जानते हैं ये Arjun शाल किन लोगों के लिए अच्छा नहीं है और अगर लेना भी हो तो क्या सेफ तरीका होगा। स्वागत है आप सभी का mishraveda में और आज हम बात कर रहे हैं Arjun शाल के नुकसान के बारे में। सबसे पहले आयुर्वेद में कोई भी औषधि यूज़ करने से पहले उसके रस, गुण, वीर्य, विपाक, प्रभाव, ये सारे शब्द चीज़ बोले। इसका मतलब कि वो दवा के अंदर टेस्ट कौन सा है, वो कैसे काम करती है, वो गर्म है कि ठंडी है, किन लोगों के लिए ज़्यादा फायदेमंद है, ये जान लेना ज़रूरी है। उसके बाद ही उस औषधि का प्रयोग करना चाहिए, वरना अगर ये सब जाना नहीं, बस केवल नाम सुना और यूज़ करना चालू कर दिया तो वो दवा जहर जैसा भी काम कर सकती है। ऐसा कहा गया है चरक संहिता सूत्र स्थान के चैप्टर नंबर वन में कि जिस दवा के बारे में जानकारी है वो अमृत जैसा काम कर सकती है और जिसकी कोई जानकारी नहीं, गलत यूज़ किया तो जहर भी, जहर जैसा भी काम कर सकती है। अब Arjun शाल की अगर आप गुण पढ़ेंगे तो ये क्या है, लघु रुक्ष और ये शीत होता है, ठीक। तो इसका मेन काम क्या है, ये कफ और पित्त पे बहुत अच्छा काम करेगा। पर वात रिलेटेड अगर कोई भी बीमारी है, अगर वायु से संबंधी कोई भी तकलीफ है, तो Arjun शाल की प्रॉपर्टी वायु को बढ़ा देती है। क्यों? वायु का गुण क्या है, तत्र रुक्ष लघु शीत खर, ऐसे करके वो श्लोक है। तो वायु क्या है, लघु है, रुक्ष है। ये क्या है, ये भी लघु मतलब हल्का है, रुक्ष मतलब ड्राई है, ठीक। तो आप में से ऐसे लोग जिनके शरीर में अगर वायु बढ़ा है, वायु के कारण सपोज आपकी ड्राई स्किन है, वायु के कारण आपके ड्राई हेयर है, ठीक है, या फिर कोई भी चीज़ आपके शरीर में सूखने लग गई है, ड्राई आइज जैसी तकलीफ है, तो ऐसे टाइम पे अर्जुन के शाल का प्रयोग करना आपको अवॉइड करना चाहिए, वो आपकी तकलीफ बढ़ा देगा। अर्जुन के शाल के साइड इफेक्ट नंबर दो, ये शुक्र धातु का शोषण करता है। तो आप में से ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा मैथुन करते हैं, बहुत ज़्यादा सेक्सुअल एक्टिविटी करते हैं, या किसी भी कारण से शुक्र धातु क्षय हो गया है, शुक्र धातु बहुत कम हो गई है, और ऐसे लोग अगर Arjun शाल का प्रयोग करते हैं कि चलो मैं Arjun शाल का काढ़ा बनाकर पीता हूँ, ये तो बहुत अच्छा है, उन सारे लोगों के लिए अर्जुन शाल अच्छी नहीं है, क्योंकि ये शुक्र धातु को कम कर देती है। तो जिनको ऑलरेडी शरीर में शुक्र, वीर्य या स्पर्म बहुत ही कम मात्रा में बन रहा है, वो लोग अगर अर्जुन शाल लेंगे तो तकलीफ बढ़ जाएगी। फिर अर्जुन शाल के और नुकसान है, आप में से ऐसे लोग जिनको बहुत ज़्यादा मुंह सूखने की तकलीफ़ है कि बार बार मुंह सूख जाता है, गला सूख जाता है, गले में बहुत खराश की तकलीफ़ है, उनको अर्जुन शाल अवॉइड करना चाहिए। ऐसे लोग जिनको चना, मूंगफली ये सारी चीज़ें खा के पेट में ब्लोटिंग हो जाता है, और ख़ास करके आप में से ऐसे लोग जिनको बहुत ज़्यादा हार्ड स्टूल होने की तकलीफ़ है, कड़क मल होने की तकलीफ़ है कि मल ठीक से निकलता नहीं, एकदम बकरी के मल की तरह एकदम कड़क सा मल हो गया है, ऐसी कंडीशन पे अर्जुन शाल अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि ये और तकलीफ बढ़ा देगा, क्योंकि ये वायु बढ़ाता है, शरीर में जो आपके लिक्विड होता है, जो भी जल महाभूत है, उसको सुखाने का काम करता है। तो जब एक्सेस जल महाभूत है तो अर्जुन शाल बहुत अच्छा काम करेगा। एक्सेस मतलब पसीना बहुत आ रहा है, यूरिन बहुत हो रहा है, लूज मोशंस हो रहे हैं, तब अर्जुन शाल अच्छा है। बट अगर आपके शरीर में चीज़ें सूखने लग गई है कि यूरिन भी बहुत कम होता है या मल एकदम थोड़ा सा निकलता है, सूखा हुआ निकलता है, तो ऐसे टाइम पे अर्जुन शाल आपके लिए अच्छा नहीं है। और अर्जुन शाल किन लोगों के लिए अच्छा नहीं है, तो आप में से ऐसे लोग जो कि बहुत ज़्यादा क्रूश है, बहुत ज़्यादा दुबले पतले कमज़ोर हैं, या जिनको सूखी चीज़ें खाने से तकलीफ़ बढ़ जाती है। सूखी चीज़ें मतलब सूखा चना खा लिया तो तकलीफ़ बढ़ जाती है, या मूंगफली जो तेल वाली नहीं होती, मतलब केवल ऐसे भुनी हुई खाते हैं तो तकलीफ़ करती है। तो जिनको रूखे सूखे आइटम खाने से तकलीफ़ होता है, जिनका ऑलरेडी अंडर वेट है या टीबी के शिकार है, बहुत ज़्यादा जिनको सूखी खांसी आने की तकलीफ़ होती है, उनके लिए, जिनका शुगर लेवल कम होता है, जिनका ब्लड प्रेशर कम रहता है, आप में से लोग जो बोलते हैं ना कि मेरा बार बार शुगर डाउन हो जाता है या बार बार बीपी डाउन हो जाता है, ऐसी कंडीशन पे अर्जुन शाल आपके लिए उतना अच्छा होगा नहीं। और आप में से ऐसे लोग जिनको मतलब अभी जस्ट डिलीवरी हुई है और डिलीवरी के बाद अगर ब्रेस्ट फीडिंग करा रहे हैं, बच्चे को दूध पिला रहे हैं, तो ऐसे में अर्जुन शाल का प्रयोग करना या इसका काढ़ा बनाकर चाय की तरह यूज़ करना आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि ये वायु बढ़ाता है, तो वायु बढ़ने के कारण जॉइंट से खटखट आवाज़ आना, ड्राई स्किन होना, गैसेस होना, डर बहुत लगना, चेहरे का रंग काला होने लगना, इन सारी कंडीशंस में आपको अर्जुन शाल या दुबले पतले कमज़ोर वात प्रकृति के हैं तो अर्जुन शाल अवॉइड करना चाहिए। हार्ट के लिए बहुत अच्छी दवा है, पर ऐसा नहीं कि हार्ट के लिए आयुर्वेद में केवल एक ही दवा अर्जुन शाल है। अब आम जो है वो भी हार्ट पे काम करता है, इमली जो है वो हार्ट पे काम करती है, बिजोरा नींबू वो भी हार्ट पे काम करता है, शतावरी हार्ट पे काम करती है, घी हार्ट पे काम करता है। तो डिपेंड कि कौन सी औषधि किस लिए यूज़ कर रहे हैं। जैसे कि अगर आप वात वाले हैं तो आपके लिए ऐसी दवाइयाँ जो कि चिकनी होगी, खट्टी होगी, वो आपके हार्ट को ज़्यादा फायदा करेगी बजाय कि कषाय रसात्मक मतलब एस्ट्रिंजेंट टेस्ट वाली अर्जुन शाल। तो अर्जुन शाल कफ पित्त वालों के लिए बहुत अच्छा है।
जिनका बीपी बढ़ता है, बहुत मोटे हैं, बहुत ज़्यादा पसीना वसीना निकलता है, यूरिन यूरिन बहुत ज़्यादा होता है, वेट लॉस करना चाहते हैं, उन सभी के लिए उसकी चाय पीना फ़ायदेमंद है। पर मात्रा तीन से पाँच ग्राम से ज़्यादा डेली नहीं होनी चाहिए, मतलब वन फोर्थ चम्मच से हाफ चम्मच तक। बट ऐसे लोग जिनको ऑलरेडी कॉन्स्टिपेशन है, वेट लॉस है, वजन कम है, शरीर दुबला पतला कमज़ोर है, शुगर लेवल डाउन हो जाता है, बीपी डाउन हो जाता है, मल बहुत कड़क होने की तकलीफ़ है, इन सारी कंडीशंस में अर्जुन शाल आपको और ज़्यादा नुकसान पहुंचाने का काम कर सकता है। तो सेफेस्ट वे क्या है? सिंपल सी बात है, अर्जुन रस कषाय रसात्मक है, मतलब एस्ट्रिंजेंट टेस्ट है और ड्राई है। तो अर्जुन शाल आप जब भी, भी ले रहे हैं, अगर आप में से ऐसे लोग कि भाई नहीं हमें तो यूज़ करना ही है, तो क्या करें? तो इसको लेने का तरीका है कि इसके साथ कोई भी चिकने आइटम को आप यूज़ कर दीजिए। जैसे इसको अगर पीना है तो वन फोर एकदम कम मात्रा में लीजिए और 100 ग्राम दूध 400 सौ एम एल पानी डालकर उबाल कर ले सकते हैं। फिर भी तकलीफ़ होती है तो उसमें थोड़ी सी मात्रा में घी यूज़ कर ऐड कर देना चाहिए, ताकि इसके कारण जो एक्स्ट्रा ड्राइनेस आके आपको तकलीफ़ हो रही है वो कम हो सके। वात की तकलीफ़ है तो बेटर होगा आप अर्जुन शाल अवॉइड ही करें या घी दूध की मात्रा ज़्यादा बढ़ाकर, ताकि इससे ड्राइनेस ना हो, यूज़ करेंगे तो चलेगा। पर वात में आपको खट्टी चीज़ें हार्ट के लिए आपको ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगी। कफ पित्त की समस्या है तो आप दिन में एक बार अर्जुन शाल की चाय तीन से पाँच ग्राम की मात्रा में यूज़ कर सकते हैं। तो ये तो था अर्जुन शाल के बारे में। ये वीडियो बनाने का कारण ये था कि आप में से बहुत सारे लोग बोलते हैं कि आप वीडियोस में फ़ायदा तो बता देते हैं बट नुकसान बताते नहीं, और फिर हमें कैसे पता चलेगा कि कब नहीं लेना चाहिए। तो वीडियो में हम एंड में बोलते ही हैं किस चीज़ का क्या नुकसान है, बट फिर भी अगर आपको स्पेसिफिक नुकसान ही जानना है तो ये था अर्जुन शाल के बारे में। ऐसे शतावरी पे मैंने ऑलरेडी वीडियो डाला है कि कब शतावरी आपको नहीं लेनी चाहिए, और ऐसे कौन से टॉपिक पर आप वीडियोस देखना चाहते हैं कमेंट करके बता सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।